आपना स्वागाथ फिर से नय वीडियो में तो आज lado की वीडियो मैं आपको बताने वादा हूं कि आप लोग जो फरस्ट पार्टी इंसोरेंस हैवो कितने टाइम के लिए होती है रर्ट पार्टी इंसोरेंस कितने तायम के लिए वैसे सब को बेसिक बेसिक पता होगा कि यह सारा टोटल टाइमिंग होता है पान साल का होता है इसमें चार साल थर्ड पार्टी और एक साल फर्स्ट पार्टी करके कुछ ऐसा इंसोरन सिस्टम होता है तो कुछ चीज़ें जो मैंने वीडियो में पिछली वीडियो में क्लेर नहीं हुई थ और सब के जो सारे के सारे डाउट हैं वो क्लियर हो जाएं तो जैसा कि उसमें बार-बार में से पूछा गया है कि इंशोरेंस मैं कहीं से भी करवा सकता हूं मतलब एजनसी जाना पड़ेगा या कहां पे और भी बहुत सारे सवाल पूछे हुए हैं कि कितना प्रीमियम हर कमेंट मैंने पढ़ा था रिप्लाई भी दिया लोगों को लेकिन वीडियो बनाना भी जरूरी है कुछ लोगों को नहीं पता होगा तो वीडियो के जदी उनको पता लग जाएगा तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहले जो मैं आपको अभी लेटेस्ट म इन्षोरेंसाल होता है कि एक साल प्लस पांस साल होता है तो मतलब एक साल प्लस-5 साल मतलब यह हुआ कि थर्ड पार्टि कि पूरे 5 साल के लिए और एक साल के लिएальная फर्सट पार्टी तो ऐसा कुछ उन्हेंने कमेंट पुछा था तो मैं उसका जवाब देना चाहूंगा कि जो अपना जो इंसुर एक साल प्लस पांस चाल का मतलब यह हुआ कि जो आपका इंसुरेंस होगा वह फुर्स पार्टी वाला इंसॉरन तो चलेगा ही सथ में आपको चलेगा फंभा इंसॉरन बहुंज अब्सका थोलोगा सब्सक्राम कर्परत क्लिकी ब्ढलगे उसकी हो होता है तो खुल को भी तो ऐस तो उसका प्रकिलosh ममें और थार्ड पार्टी दोम पर जो प्रस्ट प्रस्ट प्रस प्रस्ट पर्फटी मोई और supports नहीं जो तया साथ होता है एक सप्टार्श होती है ऑइसीनार फोरे कर एक साल चाहिए थahn फान पॉरी तर्डबटी जो आपके सामने वाला जो पर्शन अई उसको भी आपको मतलब क्लेम मिलने वाला और यह सिस्प उसी एक सलकली होता आउंड डैमज फर्स्ट पारटी बाकी सारा सिस्टम होता है थार्डबट नहीं कि नहीं हिप को सबसे पहला जो में से सवाल बार बार पूछा रुभाए की जो मतलब जो आपकी जो नई की वैल्यू दो दुबारा से होता है उसमें हमेश्ण ही गिल्व एक एक लाख रुपए हैए और अब इस टाइम की वैल्यू प्रेश्श्य वैल्यू हमेश्याद की जुए अगर आम एक लाख के हिसाब 7 china आख यता में अगर आप existing क और आप फिर 80,000 के हिसाब से आप उतने ही % पैसे इसमें दोगे, तो इसमें कहने का मतलब यह है कि आपकी बाइक की जितनी भी वैल्यू है उस हिसाब से ही आपको पैसे उसमें देने है, तो आप लोग इससे समझ सकते हो, और मैंने आपको डेटेल में तो वैसे नहीं समझा स ही उस सकता है लेकिन कि एक लग की यह बाइक है तो आपका लग केकश हो सकते हैं क्यूंकि उसमें ही उस момент पर नीचे कि अगला सवाल जो मैं आपको बताना चाहूंगा वो लोगों ने पूछा हुआ है कि क्या मैं अपनी इंशोरंस को कहीं से भी करवा सकता हूं कि मुझे एजनसी ही जाना पड़ेगा तो ऐसा नहीं है आपको एजनसी नहीं जाओगे तो कोई दिक्कत नहीं है आप कहीं से भी आप अपनी इंशोरंस करवा सकते हो ऑनलाइन भी हो जाती है आज कल बहुत सारी कंपनी है उस पर फ्लिप कार्ट फोन पर एको और दुनिया भर की बहुत सारी है हर कंपनी हर बैंक का ऑनलाइन सिस्टम भी है और अगर आपको ऑनलाइन समझ में नहीं आता तो आप जाके कि किसी भी बैंक से करवा सकते होँ वहाँ पर आपको बैंक कसी भी बैंक से करा लिए इंशोरंस होता है नहिता हम पर फांद निरवाई जाके करवा चकते हैं अगर सकते हैं आप चक्यारेस एक सवाल ठीक पहले सवाल से मिलता जूलता इसमें भी लोगों ने यही पूछा है कि अगर मैंने अपनी इंशोरंस को करवा लिया मान लीजिए आपने अपनी इंशोरंस को पहले आपकी इंशोरंस थी आइसी आई से और अभी आपने इंशोरंस करवा लिया आपने HDFC से तो लोगों का इसमें भी confusion है कि हां ऐसा कैसे हो सकता है मतलब इसमें मुझे premium मतलब प्रीमिम मिलेगा कि नहीं मिलेगा तो मैं आपको सबसे पहली बात बड़ी बतातूं कि इसमें आपको claim मिलेगा बिल्कुल 100% मिलेगा आपका जो HDFC की तरफ से होगा वह आपको first party claim मिलेगा और जो आपका ICI की तरफ से होगा जो उनसा दूसरा वाला प्रवाना इंशॉरंस पांच साल का चल रहा है उसमें आपको third party से इंशॉरंस मिलने वाला है तो ऐसा नहीं है कि आपको premium नहीं मिलेगा कुछ लोगों को लगता है कि मतलब दूसरी वाली से कोई लपड़ा नहों जा हो और फाइनल और आखरी सवाल जो कि मुझे भी लगता है कि आपको बताना चाहिए एक कुछ ही लोगों ने वह पूछा था और कहते कि मतलब अगर मैं इंशॉरंस को रिन्यू ना करवा हूं जैसे कि मेरी पांच सल की इंशॉरंस है उसमें से एक साल मेरा first party खतम हो चुका कि नहीं होने वाली या खुद ही समझ सकते हो ऐसे कि जैसे मैं बता दूँँ आपको कि आपकी first party insurance तो आपको claim मिली जाएगा ठीक है बाकि third party में आपको जो है आपकी बाइक क्लेम नहीं मिलने माला जहें वह चोरी हो जाए जहें वह तूट जाए या जहें आपको चोट करने वाला तो इसलिए मैं कहता हूं कि insurance कराना compulsory है आप करवा लोगे तो सही हो जाएगा वैसे नहीं करवाओगे तो पुली से तो आप बची जाओगे जैसे होता ना कुछ लोगों पैसे नहीं होते कुछ तक तो थोड़े दिन जोग कर सकते हो लेकिन आप जल से जल insurance करव हो रही थी वह सारी कुछ इस वीडियो के जरिये clear हो गई होगी तो मिलेंगे आपको नेक्ष्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई और जाते जाते वीडियो कर दीजे लाइक चैनल कर दीजे subscribe अगर मेरे त्वारा दी गई जानकारी से आप को कुछ भी हासिल हुआ हुआ है